नमस्कार, जय माता की। आइए आपको हमने जैसे कि पिछले वीडियो में बताया था कि हम आपको 440 ट्यूनिंग लाइव दिखाएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर 440 ट्यून होती क्या है और कैसे इसको ट्यूनिंग को करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हारमोनियम को ट्यून करने से पहले जो नीचे है हम कुछ ऐसी चीज़ लगाते हैं, आप ये देख रहे होंगे इस तरह का ये हमने ये बना रखा है। आप ईंट वगैरह भी लगा सकते हैं और इसको हारमोनियम को थोड़ा टेपर करना पड़ता है। टेपर मतलब इस तरह से झुकाव होना चाहिए। और इसको ये जो है हम जैसे ट्यून करते हैं तो इसमें सबसे पहले हम आपको दिखा दें, ये एक अंदर का भी बाल होता है जो बाहर की हवा को यूँ करके इसको पुश करके बंद करता है। और इसमें सबसे पहले हम चेक करते हैं ट्यूनिंग से पहले कि इसकी जो पत्तों की सेटिंग है वो ठीक है या नहीं है, पहली बात। और दूसरी एक चीज़ हम आपको और बता दें कि ये हारमोनियम की लाइन एक ऐसी है कि इसमें जो भी औज़ार होते हैं वो हाथ के द्वारा जुगाड़ से बनाने पड़ते हैं। बाज़ार के औज़ार बहुत कम कामयाब हैं, क्योंकि जो हम आपको टूल्स दिखाने वाले हैं वो टूल्स मिलते तो बाज़ार में हैं, लेकिन उनको कामयाब करने के लिए, जैसे ये देखिए, ये पत्ती है, ये लोहे की भी बना सकते हो, पीतल की भी, लेकिन लोहे वाली में क्या है कि जब हम ट्यून करते हैं तो पत्ती अगर लोहे की होगी तो ये जो हम जो तिकोरा है, ये फाइल जिसको बोलते हैं, रेती है, इसको हम आगे से पथरी पे घिस करके या ग्राइंडर पे घिस करके इसको हम बनाते हैं और इसकी ये जो धार बनती है इस धार से हम ट्यून करते हैं। और ये पत्ती है, ये हम इसको काट करके बनाते हैं जिससे हम इसको ट्यून कर सकें। तो आइए चलते हैं, आपको दिखाते हैं। देखिए, ये पत्ते को चेक करना होता है कि पत्ते की ज़बान न ज़्यादा खुली होनी चाहिए न कम खुली होनी चाहिए। अगर इसका पत्ते की ज़बान अगर बंद है बंद है तो आवाज़ नहीं आएगी। अगर ज़्यादा आपने इसकी अगर ज़बान खोल दी तो आपको ये दिक्कत आने वाली है कि वो एयर ज़्यादा लेगा, आप स्वर दबाएंगे तो बहुत देर में बोलेगा। तो इस तरह से इसकी साउंड इस तरह से आनी चाहिए। अगर इसकी साउंड में किसी तरह की खरखराहट या कुछ आ रहा है तो आपको पत्ते को सेंटर करना पड़ेगा। पत्ता जो है ये बिल्कुल बॉडी के अंदर फिक्स से चलना चाहिए, बॉडी में कहीं भी टच नहीं होना चाहिए, ना किसी लकड़ी में टच होना चाहिए। अगर ये टच हो रहा है तो इसका मतलब फिर वो सही साउंड नहीं देगा। ये देखिए, देख रहे हैं अभी अभी आवाज़ आई थी इस तरह खड़खड़ाहट की, तो ये नहीं आनी चाहिए। अगर आ रही है तो इसको पत्ते को सेंटर कर देंगे। देखिए ये पत्ते में ज़रा सा भी अगर डिसबैलेंस होगा तो ये साउंड इसकी ख़राब हो जाएगी। ये नीचे की लाइन जो है, चाहे वो मेल है या बास है, बास को ट्यून करना और मेल को ट्यून करना दोनों में अंतर है। अगर मेल मेल हारमोनियम है तो उसका तरीका अलग है ट्यून करने का, और अगर बास मेल है तो उसका तरीका अलग है, अगर बास मदीन है तो उसका तरीका अलग है। अगर अब फ़िलहाल जो हमारे पास ये हारमोनियम जिसको मैं कर रहा हूँ, ये बास मेल का हारमोनियम है। इसकी नीचे वाली जो लाइन है, ये लाइन बास की है, ऊपर की मेल की है। तो सबसे पहले हम जो शुरुआत करेंगे वो ऊपर वाली जो लाइन है, आप देख लें, ये जो ऊपर वाली ये लाइन है मेल की, हम इसको ट्यून करेंगे और इसको हम बंद कर देंगे। स्टॉपर से भी बंद हो जाती है हवा, लेकिन वो कहीं ना कहीं से लीकेज, जरा जरा सी भी लीकेज हो गई तो आपको एग्जैक्ट सुर नहीं बताएगी। ये हमने कुछ कागज़, प्लास्टिक के पेपर काट के रखे हैं, आप पेपर भी लगा सकते हैं। ये इस तरह से इसको जबान के अंदर इसको हम फंसा देते हैं। अब इस तरह से हम इसको देखिए, ये हमने फंसा दिया। अब ये नीचे का सेट हो गया बंद। अब स्टॉप चाहे एक खोलिए या दो खोलिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसमें एक लाइन खुली हुई है तो एक की साउंड आएगी। इस को लाइन को चेक करते हैं। अगर इसका सुर का पेच अगर लूज होगा तो इस तरह की साउंड नहीं देगा। रीड जो है, ये पत्ता जो बोलेगा वो दूसरे तरीके की अजीब सी साउंड आएगी और पत्ता भी आपको सुनने से ही पता चल लग जाएगा कि पेच ढीला है। तो आप इसकी जबान भी आपको तरीके से खोलनी है, ज़्यादा आप अगर नहीं खोलेंगे, ज़्यादा खोलेंगे तो वो रीड जो है हवा ज़्यादा लेगा और जब ऊपर से आप उसको प्ले करेंगे सुर को तो वो बहुत देर में बोलेगा। और अगर इसकी ज़बान बंद कर देंगे तो सही साउंड नहीं देगा, ज़्यादा खोल देंगे तो हवा जो है वो लेता रहेगा। इसलिए इसको इतनी ही ज़बान खोलनी है जो आसानी से ट्यून हो जाए। अब ये हमने बंद कर दिया। अब देखिए जो हाथ के बने हुए जो जुगाड़ हैं जिसके बारे में आपको बता रहा था, देखिए ये ये टूल है जो हमने बनाया है, ये हाथ से पत्ती को थोड़ा मोड़ करके इसमें सुराख कर लिए। तो इसको हम क्यों लगाते हैं, इसको बार बार हम जो है इसमें पेच कस के नहीं कर सकते टून, तो इसको लगा देते हैं तो बार बार इसकी एयर बंद कर सकते हैं हम और बार बार इसको कर सकते हैं। आइए तो इसको हम पहले कस लेते हैं विलाई को, इसको विलाई बोलते हैं हम लोग। और इसमें लकड़ी में ये सुराख करके और इसको हम पेच कस देते हैं। ये देखिए हमने पेच टाइट कर दिया है। पेच टाइट होने के बाद ये अपना काम करना, ये हम इसको नीचे कर देंगे, ये रीड बोर्ड यूँ आ जाएगा और इसको करके हम टाइट कर देंगे तो ये बजना शुरू। अगली बात, इस कपलर को हमें ऑफ़ करना पड़ेगा। जब कपलर ऑफ करेंगे तभी एग्जैक्ट सुर बताएगा। अगर तो हम कपलर को अगर हम अगर चालू करते हैं तो ट्यून नहीं कर सकते हारमोनियम। देखिए अब ये इस तरह से जो साउंड आ रही है इसमें कुछ दिक्कत आ रही है। बाकी जो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं वो ये बताने वाले थे कि ट्यूनिंग कैसे चेक करते हैं। अब देखिए ये हमारा मीटर है, ये हमने इसको 440 सेट कर रखा है, 440 एच जेड, ठीक है जी। अब देखिए ये रेड लाइट जल रही है। अब ये रेड लाइट नहीं जलनी चाहिए, ग्रीन जलनी चाहिए। देखिए ये आपका हम जूम करके दिखा रहे हैं, ये मीटर है और ये 440 पे सेट है। अब हमने ये सी नोट को हम देख रहे हैं, ये चढ़ा हुआ बता रहा है। अब इसको जो है हमने क्या करना है, आपको ये अभ्यास होना चाहिए। अगर आप करना सीखना चाहते हैं तो आपको ये अभ्यास होना चाहिए कि हमने जो स्वर दबाया है वो ही स्वर हमें घिसना है। ऐसा नहीं है कि हम स्वर ये घिस घिसना चाह रहे हैं और घिस गया ये, तो आपको ये, अब देखिए जब ये ट्यून जो है ये चढ़ी हुई है, मतलब प्लस में लाइट जल रही है। अगर ये लाइट अगर माइनस सुर होता तो ये माइनस में लाइट इधर रेड जलती। देखिए अब ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसका ये सी नोट है। जो ये स्वर जो होते हैं इनमें अंदर भी स्टैम्प लगी रहती है सारों में, आप स्टैम्प से भी देख सकते हैं। अगर स्टैम्प बाई चांस अगर नज़र नहीं आ रही है तो आप जो है आपको अंदाज़ा लगाना पड़ेगा। अब देखिए इसको हम जब नीचे से इसको घिसेंगे तो ये रीड जो है अपनी फ्रिक्वेंसी से नीचे डाउन चला जाएगा। आपको और नज़दीक करके दिखाते हैं।
ये देखिए, ये जो है, इसको अगर ऊपर से घिसते हैं तो ये चढ़ जाएगा रीड, यानी जितना हम घिसते जाएंगे उतना ये प्लस में चला जाएगा। अब देखिए, ये हमने जो सी नोट था ये है, अब अब इसको हम इससे घिस दिया। अब देखते हैं ये कहाँ पहुँचा। थोड़ा सा चढ़ा हुआ है। अब देखिए बिल्कुल एक्यूरेट आ गया ये। आपको दिखाई दे रही होगी ये लाइट, ये बिल्कुल ग्रीन जल रही है। अच्छा, ये मीटर हमारा एग्जैक्ट बता रहा है, ये कॉर्क कंपनी का मीटर है, कम से कम 20 साल पुराना मीटर है। अच्छा, अब हम आपको दिखाते हैं मोबाइल फ़ोन का जो एप्लीकेशन। ये देखिए, ये एप्लीकेशन है मोबाइल फ़ोन की। ये भी बिल्कुल एक्यूरेट बता रही है। तो आपके पास अगर ट्यूनर नहीं है, मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एप्लीकेशन में प्रॉब्लम ये है कि एप्लीकेशन आपको मिसगाइड करेगी। मिसगाइड कैसे कि आप स्वर ट्यून करेंगे 440 तो वो बताएगा 280, 260, 160, इस तरह से आपको बताता रहेगा। वो ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो एग्जैक्ट नहीं बताती। ये जो है ना, ये मीटर जो है, अगर आपने जहाँ सेट कर दिया मीटर, अगर 440 कर दिया तो सारे रीड आपको 440 पे ही ट्यून करने हैं। और 440 पे आपको ये जो है, ये 440 जो बोलते हैं 440 एच आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक सारे बिल्कुल एक्यूरेट मिलाने हैं। फिर सेम इस लाइन को बंद करके आपको नीचे वाले ट्यून करने हैं, या अगर आप मिला सकते हैं बगैर बंद करे हुए तो आप सुन करके कान से भी इसको मिला सकते हैं। जब ये और ये ऊपर का और नीचे का दोनों सेट जब एक्यूरेट 440 पे आ जाएगा, 440 आ जाएगा, तो वो तानपुरे में मैच हो जाएगा। तो ये आप आपको ट्यूनिंग का बताने का प्रयास किया है हमने। अगर आपको इससे कुछ मदद मिलती है तो आप अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखें। और भी आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और हम प्रयास करेंगे आपके जो सवाल हैं या आपकी जो समस्याएं हैं उन पर वीडियो बनाने के लिए हम प्रयासरत रहेंगे। और आप का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारी वीडियो देखी। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।